मुजफ्फरनगर से सबीना, स्वागत है आपका।
जी हकीम साहब से बात करा दो हमारी।
जी बात कीजिए।
जी सबीना, अस्सलाम वालेकुम।
जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम।
जी बेटा।
वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम।
जी वालेकुम सलाम।
जी हकीम साहब, वो आपसे पहले बात हुई थी हमारी, हमारी अम्मी को एक परेशानी है बहुत ज़्यादा और हमें भी दो सवाल करने हैं आपसे।
हम्म।
हम्म।
जी हमारी जो अम्मी है ना, उनके मतलब दिल की धड़कन तेज हो जाती है और होल होती है बहुत, और कलेजे में दुखन भी हो जाए बहुत ज़्यादा।
हम्म।
जी और उनके ना मतलब उदासी है बहुत ज़्यादा और बहुत रो रोती है और नींद भी नहीं आती।
हम्म।
जी उन्हें बहुत ही ज़्यादा दिक्कत है।
क्या उम्र है मम्मी की?
भूख। अम्मी की उम्र तीस साल है।
मम्मी की उम्र बता दीजिए। हाँ?
अम्मी की उम्र तीस साल, तीस साल।
नहीं नहीं नहीं, गलत कर रही हैं आप। आप कितने साल की हैं?
अच्छा, अम्मी की उम्र
<laughs> जी।
चालीस साल।
नहीं, और ज़्यादा।
नहीं, ज़्यादा नहीं है।
नहीं नहीं, मैं मान ही नहीं। आपकी उम्र कितनी है? अच्छा।
मेरी उम्र बीस साल है।
हम्म, तो देखो मम्मी की उम्र ज़्यादा होगी। चलो कोई बात नहीं, आ, ठीक है, एक सवाल हो गया, अब अपना सवाल करिए।
जी मेरा ना मतलब सिर में झंझनाहट सी रहे नसों में, और दर्द बहुत ज़्यादा रहता है, खुलन बहुत ज़्यादा रहती है और दिल की धड़कन तेज है हर टाइम, और मेरा रोना बहुत ज़्यादा आ रहा है, मतलब रोती रहे रोती रहे तो दिल करे, रात में नींद भी नहीं आती बिल्कुल भी। मुझे डिप्रेशन बताया डॉक्टरों ने, लेकिन कोई आराम नहीं है, दवाई बहुत ज़्यादा खा ली मैंने।
ठीक है, कलम और पेन है आपके पास? कॉपी और पेन है ना? पेन कॉपी लेकर बैठे हैं सबीना आप? सबीना
जी जी बैठे हैं, कॉपी पेन उठा लिया है। और आपने मुझे पहले एक दवाई बतलाई थी, वो हमने करी, उससे आराम नहीं आया बिल्कुल भी।
<laughs> हम्म। कौन सी?
जी दो सौ ग्राम तो आंवला लिखा था उसमें, दो सौ ग्राम छोटी हेड़, और तीन सौ ग्राम धनिया, और तीस ग्राम इलायची आपने उसमें बताई थी।
हम्म। हम्म। अच्छा।
एक महीना हो गया लगभग, ज़्यादा ही आराम कुछ नहीं आ रहा बिल्कुल भी।
और गोंद मोरिंगा सफ़ेद?
जी वो तो नहीं बताया था आपने।
नहीं बेटा।
और उसमें बत, जी उसमें बताया था आपने अरंडी के तेल में उसको भूनना है बारीक करके।
नहीं नहीं बेटा, ये लिखना बहुत ज़रूरी है। एक तो ये अधूरा है जब तक आप गोंद मोरिंगा सफ़ेद नहीं डालेंगे इसमें, और ये एक महीना नहीं, पाँच छः महीने खाना है।
जी।
ये डिप्रेशन का मर्ज में टाइम लगता है, पाँच छः महीने या उससे भी ज़्यादा। ठीक है,
कितना मतलब कितना कितने टाइम में आराम होना शुरू होगा?
आराम तो शुरू हो गया होगा, आपको पता नहीं चलेगा, लेकिन छः सात महीने ये लगातार लेना है। इसमें गोंद मोरिंगा सफ़ेद याद रखना आप, सफ़ेद वाला ही लेना, आप लिख लीजिए। मैं बार बार जो कहता हूँ ना कि कोई गलती कर दे तो उसका ज़िम्मेदार मैं नहीं, वो लिखने वाला। एक तो ये आपका नुस्खा आपको छः सात महीने खाना है, इससे आपको फ़ायदा मुमकिन है। ये बहुत मुजर्रब है, यानी बहुत तजर्बों से गुजरा हुआ है, आप इसे ज़रूर लें, जल्दबाजी ना करें। यूनानी में तो वैसे ही दो तीन महीने तो वैसे ही चाहिए, लेकिन डिप्रेशन के मरीज़ को सात आठ महीने भी लग सकते हैं, ठीक है। अब मम्मी की बात, मम्मी को आप दीजिए ज़ैतून का सिरका, ज़ैतून का सिरका तीन चम्मच सुबह, तीन चम्मच शाम, या एक ही टाइम रात के सोते वक्त दे दिया करिए। ये छोटे चाय के चम्मच एक गिलास पानी में मिला दें रात को, जब सोने का टाइम हो जाए, लाइटें वाइटें जब बंद कर देते हैं, फिर एक गिलास पानी में मिला के पिला दिया करें। उसी दिन से उनको अच्छी नींद आने लगेगी, उसी दिन से। ये मेरा तजर्बा है, मैं भी जब बहुत ज़्यादा होता हूँ तो ये ले लेता हूँ और उसके आधा एक घंटे बाद ऐसी गफलत की नींद आती है, सुकून मिल जाता है। ये दिल के लिए बहुत अच्छा है और कोलेस्ट्रॉल के लिए, दिल की रगों के लिए जो ब्लॉकेज हो जाती है उनके लिए, हाजमे के लिए, बुरे ख्यालात के लिए, दिल की धड़कन के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, लीवर के लिए, मैदे के लिए, किडनीज़ के लिए ये बहुत तेज़ होता है। तीन चम्मच लें और रोज़ दें, और फिर हमें जैसे आप बुराई कर रहे हैं ऐसी आप हमें इसकी दोबारा से फ़ोन करके बताएंगे कि आपको फ़ायदा मुमकिन है। और बहुत जल्दी नहीं, दस पंद्रह दिन में कुछ नहीं होता। आप महीना भर, दो महीना तो लें कम अज़ कम, फ़ायदा नज़र आने लगेगा, फिर हौसला हो जाएगा कि आप लगातार इलाज कर सकेंगे।
जी, तो दर्शकों देखिए, जब तक कॉपी पेन लेके नहीं बैठेंगे तो कोई भी बात नहीं लिख पाएंगे अच्छे से, फिर आप लोग चूक कर देते हैं, नुस्खे आप कुछ और बना लेते हैं, आपको लाभ नहीं मिलता है। अगर आप लोग ये चाहते हैं कि आपको कुछ ही दिनों में रिलीफ मिल जाए तो ये तो बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि आपका जो रोग है वो इतने साल पुराना होता है, इतने महीने पुराना होता है कि अगर आप लोग जल्दबाजी करेंगे किसी भी नुस्खे में तो कभी भी आप लोगों को आराम नहीं मिल पाएगा। इसलिए बार बार आप लोगों को इस कार्यक्रम के माध्यम से बताया जाता है कि सब्र जो लोग रख सकते हैं वो नुस्खे अपना सकते हैं। बाकी दर्शकों, लाइव कार्यक्रम है, रोग संबंधी कोई भी आप प्रश्न करना चाहते हैं, हकीम साहब से लाइव बात करना चाहते हैं तो फोन उठाइए, नंबर्स पे कॉल कीजिए जो आपके सामने आपकी टीवी स्क्रीन पे। आइए बात करते हैं अगले कॉलर से। हमारे साथ उत्तराखंड से हैं राकेश गुप्ता जी, स्वागत है आपका। हेलो।
हेलो।
जी बताइए।
हाँ हाँ जी, मेरे जी
हाँ बोलिए।
हाँ जी घुटनों में जी घुटनों में दिक्कत है जी बहुत ज़्यादा।
कितने सालों से?
ये जी ऐसा हो गया पाँच छः महीने हो गए। मैं मैडम मेरा कि आपसे मतलब दवाई दी है बुकिंग वगैरह करा के छब्बीस तारीख में अनिल गुप्ता जी के नाम से जी।
हाँ।
तो इसमें दर्द है जी बहुत दिक्कत है जी पैरों में इनमें दिक्कत है।
हाँ। उम्र क्या है आपकी?
उम्र तो जी ऐसी है पचपन छप्पन साल की है जी।
ठीक है
कोई दवा खा रहे?
जी।
हमारी दवा खा रहे?
नहीं, आप हमारी दवा तो नहीं खा रही है ना?
नहीं दवाई खा रहे
नहीं, हमारी दवा नहीं। हाँ जी बोलिए।
हाँ जी अभी दवाई नहीं खा रहे आपकी आप, आपकी दवाई नहीं खा रही थी मैडम अभी।
कोई और दवाइयाँ खा रही थी जी।
ठीक है। अच्छा देखिए मैडम, अगर आप नए जुड़े हैं तो और बातें नहीं तो सब लोग जानते हैं कि ऐसे मरीज़ों के लिए एक मैं गोंद बताता हूँ और वो असली लेना आपकी ज़िम्मेदारी है, असली लेना और सही पोटेंसी में लेना, ना कम ना ज़्यादा। एक गोंद आता है, गोंद स्याह नाम से, काला गोंद भी कहते हैं इसे। ये बहुत कड़वा होता है और नकली भी बहुत मिल जाता है, तो असली लेना आपकी ज़िम्मेदारी है। ये आप जैसे मरीज़ों के लिए एक सोना है, एक तोहफ़ा है। हम जैसे मरीज़ों के लिए, आप जैसे उम्र वालों के लिए। बस एहतियात ये करनी है कि ये असली लेना है और खाली सौ ग्राम ही ले लीजिए और बहुत सस्ता है, दस बारह रुपये रोज़ का पड़ता है ये। आपने लाखों रुपए की दवाएं खा ली होंगी, लेकिन ये दस बारह रुपये रोज़ की दवा अगर असली मिल गई, असली ही लेना है, नहीं तो मत लेना। आधा ग्राम सुबह, आधा ग्राम शाम, नाश्ते और खाने के पश्चात पानी से, बग़ैर चर्बी के दूध से या जूस से, अगर आप रईस हैं तो जूस से भी ले सकते हैं और डायबिटीज़ नहीं है तो। लेकिन एक एहतियात ये करनी है कि ये कुर्सी वाला बाथरूम यूज़ करना है आपको अपनी ज़रूरत के लिए, नहीं है तो वो लगवा लें और ज़रूरी है वो, न वरना देर में फ़ायदा होता है, और अगर ये लगा हुआ होगा तो बहुत जल्द फ़ायदा मुमकिन है। आप लगातार लें, आपको फ़ायदा मुमकिन है। काफ़ी तकलीफ़ में हैं आप और काफ़ी दवा खा ली आपने, ये सौ ग्राम दवा आप खा लीजिए, ये एक रॉ मटेरियल है, कच्ची दवा है ये, पूरी दुनिया में इसकी डिमांड है, इसलिए लोग नकली भी दे देते हैं, असली लेना आपकी जिम्मेदारी है।
महाराष्ट्र से अगले कॉलर हैं जिनका नाम है नाना, स्वागत है आपका।
नमस्ते।
नमस्कार,
नमस्कार।
बताइए।
मेरा बीबी को है ना डॉक्टर हकीम साहब,
बीपी है ना,
बीबी को धड़कन बढ़ता है, मतलब थोड़ा दिल में ज्यादा ये होता है।
बीवी को
बीपी बढ़ता है,
बीपी नहीं है,
अच्छा बीवी बीवी को क्या होता है?
बीबी को दिल में थोड़ा ये होता है क्या बोलते हैं अपन दर्द दर्द ज्यादा होता है।
घबराहट। हाँ हाँ वही घबराहट। कितनी कितनी आयु है उनकी?
बचपन।
पचपन।
जी।
अच्छा देखिए, ये उम्र में हम, हमें पता हो या ना हो, हम दिल के रोगी हो जाते हैं। हमारा बीपी बढ़ने लगता है, हमारा कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है, खून का चर्बी बढ़ जाता है और दिल के आसपास चर्बी होने लगती है, यहाँ तक कि दिल की रगों में भी चर्बी जमने लगती है। जो लोग इस बात से वाकिफ़ हैं उनको खूब लहसुन का इस्तेमाल करना चाहिए। लहसुन खाएं पाँच से दस पीस रोज़ाना आपकी पत्नी। और एक सिरका आता है, जैतून का सिरका, तीन चम्मच सुबह, तीन चम्मच शाम, पानी में मिलाकर पिया करें तो उनका रोग मुक्त होना मुमकिन है।
जी। अगले कॉलर लखनऊ से हैं आर के गुप्ता जी, स्वागत है आपका।
जी, जी। अ, नम नमस्कार हकीम साहब जी, मैं कार्तिक गुप्ता बात कर रहा हूँ लखनऊ से।
बताइए सवाल क्या है? जी। हम्म।
मेरे पेट में बहुत दिक्कत होती है, कभी लेफ्ट साइड दर्द होता है, कभी राइट साइड, कभी हल्का थोड़ा, कभी-कभी एकदम चुभन मचती है लेफ्ट साइड थोड़ा दिल के साइड, कभी राइट साइड चुभन मचती है, मतलब पूरे पेट में अलग-अलग जगह चुभन मचती रहती है।
एज क्या है आपकी?
गैस बहुत बनती है। एज मेरी 19 इयर्स।
उन्नीस साल।
हम्म।
अच्छा देखिए, एक तो पांच बार गर्म पानी ज़रूर पिया करें और मेथी और सौंफ, धनिया, अजवाइन, ये सबको बराबर बराबर वज़न में लेकर पाउडर बना लें और आधा चम्मच सुबह, आधा चम्मच शाम गर्म पानी से लें तो आपको फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी। कानपुर से अगली कॉलर हैं आशा जी, स्वागत है आपका।
नमस्कार जी।
नमस्कार।
जी हाँ, मुझे अपनी बेटी के बारे में पूछना है, वो साढ़े दस साल की है, उसकी हाइट नहीं बढ़ रही है और इधर उसका फैट भी बढ़ रहा है, फोर्टी टू के जी की हो गई है वो।
ठीक है जी।
तो देखिए, इस बच्ची को दवा कुछ ना दें और ये इसको जितना भी हो सके पैदल चलाएं और अगर ये दौड़ सकती है या वो बच्चियाँ एक गेम खेलती है रस्सी कूदने वाला, कुछ भी नहीं तो रस्सी कुदाएं खूब, एक घंटा या उससे ज़्यादा रस्सी कूदे रोज़ाना, या भाग दौड़ का गेम एक घंटा या उससे ज़्यादा खेले, तो इससे इसके दोनों फ़ायदे होंगे। फैट फैट कम होगा और लंबाई बढ़ने लगेगी। और किसी पाइप पे ऐसे पकड़ के ऐसे लटकते हैं ना, आपने देखा होगा लोग, उस पर लटके और रोज़ाना आप एक चीज़ ले लें, गोंद मोरिंगा सफ़ेद, गोंद मोरिंगा सफ़ेद, इसका रॉ मटेरियल लेना है, सफ़ेद वाला लेना है, और इसको पाउडर बना लें और आधा ग्राम रोज़ाना पानी में मिलाकर इसको एक बार पिला दिया करें, बच्ची को फ़ायदा होना मुमकिन है।
जी, औरंगाबाद से छाया, स्वागत है आपका। जी नमस्कार, आपकी आवाज़ हम तक नहीं आ पा रही है, तेज़ आवाज़ में बात कीजिए।
हाँ, आवाज़ नहीं आ रही?
अब आ रही है, अब आ रही है, अच्छे से आ रही है,
हेलो, हाँ हाँ।
बोलिए।
दवाई ये अभी हमको दवाई मिली है, मैंने तीनों की दवाई मंगाई, मेरे दो भाई और मेरी।
अच्छा,
तो हाँ, ये कैसी कैसी लिए?
पहुंची नहीं अभी तक?
हाँ,
पहुंच गई।
अच्छा, पहुंच गई है। कैसे कैसे लेनी है, कौन कौन सी दवाइयां पहुंची हैं?
हाँ, हेलो, इनसे बात करो, कौन सी दवाई वो बोलेंगे।
हेलो।
जी बेटा बताइए।
हाँ, एक टी केयर डिफ़ॉल्ट बोल के नाम है, टी केयर।
हम्म
एक जैतून सिरका है,
हम्म
एक गोंद सिया है, काला गोंद।
ठीक है। तो देखिए, जैतून का सिरका उनको लेना है जिनके डायबिटीज़ है, ब्लड प्रेशर है, या पेट की प्रॉब्लम है, या लीवर की प्रॉब्लम है, या खून में चर्बी ज़्यादा है, उनको लेना है। दिन में एक बार या दो बार तीन तीन चम्मच पानी में मिलाकर, ठीक है। और T care, T for tiger capsule एक सुबह एक शाम, नाश्ते और रात के खाने के बाद पानी या बगैर चर्बी का दूध या जूस से लेना है अगर डायबिटीज़ नहीं है तो। और गोंद स्याह को पाउडर बना लीजिए, ये रॉ मटेरियल है। और जिनके दर्द है वो शख्स आधा ग्राम सुबह आधा ग्राम शाम खाएं। और टी केयर भी दर्द के ही दवा है, या तो टी केयर लें दर्द वाले या गोंद स्याह लें, एक ही चीज़ लें। आप समझ गए होंगे, वरना इस पर नंबर भी लिखा होगा, जो पैकेट आपके पास आया उस पर नंबर लिखा है, आप उनसे हेल्पलाइन से भी मदद ले सकते हैं।